हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं genius shiksha यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज के इस class में हम यानी हिंदी पढ़ने लिखने के class में जो है हम आपको बड़ी ऊ की matra वाले शब्द और vakyon को जो है ना आज के इस class में padhna और likhna दोनों सिखाएंगे, ठीक है। तो आप जो है ना आज के इस class को लास्ट तक जरूर देखिएगा और आप जो है ना आज के इस class को अभी Like कर दीजिए, क्योंकि आप देखने के बाद भूल जाते हैं। और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में जो बेल आइकन दिख रहा है ना उसको ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हम जब भी class अपलोड करेंगे तो आप तक पहुंचता रहेगा। तो आइए यहाँ पे हम देखते हैं कि बड़ी ऊ की matra जो है ना किस तरह का होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए बड़ी ऊ की matra ये है, इससे पहले वाला जो हमारा class था छोटी ऊ की matra वाला, ठीक है, छोटी इस तरह का होता है, ठीक है। इसके उच्चारण में कम समय लगता था जो हम class कराए थे, इसके उच्चारण में लेकिन क्या होगा उससे थोड़ा ज्यादा समय लगेगा, ठीक है। ऊ जैसे यहां पे देखिए म, म में बड़ी ऊ की matra का प्रयोग करना है तो कैसे करेंगे, यहां पे इस तरह से करेंगे, ठीक है। इसको पढ़ेंगे कैसे, म और बड़ी ऊ की matra का एक साथ उच्चारण करेंगे, ठीक है। तो इसको पढ़ेंगे मो, क्या पढ़ेंगे इसको, मो। जैसे यहां पे देखिए झ, झ में बड़ी ऊ की matra, इसको क्या पढ़ेंगे, झू, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप किसी भी अक्षर पे बड़ी ऊ की matra का प्रयोग करके आप उसको पढ़िएगा या किया हुआ रहेगा तो उसको आप likhna सीखिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए कोई शब्द जो है बड़ी ऊ की matra से बना है उसको कैसे पढ़िएगा आप लिखिएगा। यहाँ पे देखिए यहाँ पे बड़ी ऊ की matra से बना एक कोई शब्द है, इसको देखिए कैसे पढ़ा जाएगा, ठीक है। स, स में बड़ी ऊ की matra, इसको क्या पढ़ेंगे, सु। च ना, नौ में आ की matra, इसको पढ़ेंगे ना, तो क्या पढ़ेंगे इसको, सूचना। तो देखिए आप सूचना कैसे लिखेंगे, तो लिखने से पहले आपको ध्यान से कोई भी शब्द है उसको ध्यान से सुनना पड़ेगा कि शब्द क्या बोला जा रहा है, ठीक है, और क्या चीज आपको लिखना है। बस सुनने के बाद आपको अपने दिमाग में यह पता लगाना है मन में कि जैसे सूचना, तो कौन से अक्षर पे कौन सा matra है और किस तरह से लिखा हुआ है, बस उसको आप लिख दीजिएगा, आपका शब्द तैयार हो जाएगा। देखिए यहाँ पे जैसे सूचना, तो देखिए सूचना कैसे लिखेंगे, स, स में बड़ी की matra का उच्चारण हो रहा है, फिर च ना, नौ में आ की matra, फिर आप देखिए सु च ना, नौ में आ की matra, तो ये आपका शब्द बन गया सूचना। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप बड़ी ऊ की matra से बने शब्द और vakyon को जो है ना इस class में पढ़ाया जाएगा, तो उसी तरह से आप पढ़िएगा और लिखने का भी आप सीखिएगा। तो चलिए अब हम class को शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको चलना पड़ेगा मोबाइल स्क्रीन पे। तो यहां पे देखिए बड़ी ऊ की matra वाले शब्द, तो सबसे पहले हम matra वाले शब्द को जो है ना पढ़ना और लिखना सीखेंगे। उसके बाद जो है ना आपको बड़ी ओ की मात्रा से बने vakyon को जो है ना आपको पढ़ना लिखना सिखाएंगे, ठीक है। तो यहाँ यहाँ पे देखिए एक बार फिर से हम आपको रिपीट कर देते हैं, ये क्या है, ऊ है, और इसका जो matra होता है ना ये होता है, ठीक है, ठीक है। ऊ क्या है, बड़ी ऊ, इसके उच्चारण में ज़्यादा समय लगता है। इससे पहले वाला जो हमारा class था छोटी ऊ की matra, इसके उच्चारण में कम समय लगेगा, इसके उच्चारण में थोड़ा इससे ज़्यादा लगेगा, ठीक है, इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम बड़ी ऊ की matra से बने शब्दों को जो है ना पढ़ना लिखना सीखते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए ध है, तो इसमें क्या लगा है, बड़ी ऊ की matra, इसको क्या पढ़ेंगे, धू अम, धूम, ठीक। तो देखिए धूम आप कैसे लिखेंगे, जैसे मान लीजिए कोई बोल रहा है आपको लिखिए धूम, तो धूम आप कैसे लिखोगे, देखिए धू, ध में बड़ी ऊ की matra का उच्चारण हो रहा है, फिर यहाँ पे म, तो ये आपका शब्द बन गया धूम, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए फू, फ में बड़ी ऊ की matra, क्या पढ़ेंगे इसको, फू, अल्लाह, एक साथ क्या पढ़ेंगे इसको, फूल। तो देखिए फूल कैसे लिखा जाएगा, फ, फ में बड़ी ऊ की matra का उच्चारण हो रहा है, फिर यहाँ पे ल, तो ये शब्द बन गया फूल, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। झू, झ में बड़ी ओ की matra झू आ म, इसको एक साथ क्या पढ़ेंगे, झूम, ठीक है। तो देखिए झूम आप कैसे लिखेंगे, झू, छ में बड़ी ओ की matra. लिखने से पहले आपको ध्यान से सुनना है, ठीक है, कि कौन कौन सा अक्षर है और किस किस अक्षर पे कौन कौन सा matra लग रहा है, बस उसको लिख दीजिएगा, आपका शब्द तैयार हो जाएगा। जैसे यहाँ पे देखिए झ, झ में बड़ी ऊ की matra लग रहा है, फिर यहाँ पे म, इसमें कोई matra नहीं है, तो इसे हम इस तरह से लिख देंगे। तो इसको क्या पढ़ेंगे, झूम। तो आप जो है ना झूम इसी तरह से लिखिएगा, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। सु, स में क्या है, बड़ी ऊ की matra, फिर यहाँ पे त, तो इसको क्या पढ़ा जाएगा, सूत। तो देखिए सूत कैसे लिखा जाएगा, स, स में बड़ी ऊ की matra सु और यहाँ पे त, तो ये आपका शब्द बन गया सूत, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। शु, श में बड़ी ऊ की matra शु और यहाँ पे ल, तो इसको एक साथ क्या पढ़ेंगे, शूल। तो देखिए शूल कैसे लिखा जाएगा, श, श में बड़ी ऊ की matra, फिर यहाँ पे ल, इसको क्या पढ़ेंगे, शूल, ठीक। चलिए आगे देखते हैं।
दू और यहाँ पे ध, तो इसको क्या पढ़ेंगे? दूध। ठीक, तो यहाँ पे देखिए दूध कैसे लिखा जाएगा, द में बड़ी ऊ की मात्रा, फिर यहाँ पे ध, तो ये शब्द बन गया दूध। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। खू अब खूब, तो देखिए खूब कैसे लिखा जाएगा, ख में बड़ी ऊ की मात्रा, फिर यहाँ पे ब, तो ये आपका शब्द बन गया खूब। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। झू, झ में बड़ी ऊ की मात्रा झू, ला, ल पे आ की मात्रा है। ठीक है, तो इसको क्या पढ़ेंगे? झूला। तो देखिए झूला आप कैसे लिखेंगे, झ में बड़ी ऊ की मात्रा का उच्चारण हो रहा है, फिर यहाँ पे ला, ल पे आ की मात्रा यहाँ पे लगेगा तो हो जाएगा ये झूला। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए भूला, भूला, तो देखिए भूला कैसे लिखेंगे, भू ला, ल पे आ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया भूला। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। पूजा, पूजा, तो देखिए पूजा कैसे लिखिएगा आप, पू ज, ज में आ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया पूजा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। चा कू, तो इसको एक साथ क्या पढ़ेंगे? चाकू। तो देखिए चाकू कैसे लिखा जाएगा, चा, च पे आ की मात्रा, फिर यहाँ पे क, क में बड़ी ओ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया चाकू। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। आ लू, ल में बड़ी ऊ की मात्रा, इसका हम पढ़ेंगे आलू। तो देखिए इसको कैसे लिखा जाएगा, आ, अ में आ की मात्रा, फिर यहाँ पे ल और इसमें बड़ी ऊ की मात्रा, ये आपका शब्द बन गया आलू। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। भा, भ में आ की मात्रा भा, लू, ल में बड़ी ऊ की मात्रा, इसको एक साथ क्या पढ़ेंगे? भालू। तो देखिए भालू कैसे लिखा जाएगा, भ, भ में आ की मात्रा, फिर यहाँ पे ल, ल में बड़ी ऊ की मात्रा, इसको एक साथ लिख दिए, क्या बन गया? भालू। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। सु खा, सूखा। तो देखिए सूखा कैसे लिखा जाएगा, स, स में बड़ी उ की मात्रा, सु खा, ख पे आ की मात्रा, ये आपका शब्द बन गया सूखा। चलिए आगे देखते हैं।
का जू, काजू। तो देखिए काजू कैसे लिखा जाएगा? का कॉपी आ की मात्रा का, जू, ज में बड़ी ओ की मात्रा, ये आपका शब्द बन गया काजू। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। जू ता, जूता। देखिए जूता कैसे लिखा जाएगा? ज, ज में बड़ी ऊ की मात्रा, जू ता, तो पे आ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया जूता। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। जा दू, जादू। तो देखिए जादू कैसे लिखा जाएगा? जा दू, द में बड़ी ओ की मात्रा, जादू। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। चू, च में बड़ी ओ की मात्रा, चू हा, चूहा। तो देखिए चूहा कैसे लिखा जाएगा? च, च में बड़ी ऊ की मात्रा, चू हा, चूहा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। सु, स में बड़ी ऊ की मात्रा, सु झा, इसको क्या पढ़ेंगे? सूझा। तो देखिए सूझा कैसे लिखा जाएगा? स, स में बड़ी ओ की मात्रा, फिर यहाँ पे झ, झ पे क्या है? आ की मात्रा, तब ये होगा सूझा। तो आप इस तरह से लिखिएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। मु, म में बड़ी ऊ की मात्रा, फिर यहाँ पे ली, ल में बड़ी ए की मात्रा, इसको क्या पढ़ेंगे? मूली। तो देखिए मूली कैसे लिखा जाएगा? म, म में बड़ी ऊ की मात्रा, फिर यहाँ पे ली, ल में बड़ी ई की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया मूली। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। पू, प में बड़ी ओ की मात्रा, फिर यहाँ पे ड़ी, र में बड़ी ए की मात्रा, इसको क्या पढ़ेंगे? पूड़ी। तो देखिए पूड़ी कैसे लिखा जाएगा? प, प में बड़ी ऊ की मात्रा, फिर यहाँ पे र और यहाँ पे बिंदी नीचे और इसमें बड़ी ए की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया पूड़ी। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। सु ती, इसको क्या पढ़ेंगे? सूती। देखिए यहाँ पे कैसे इसको लिखा जाएगा? स, स में बड़ी ओ की मात्रा, फिर यहाँ पे त, त में बड़ी ए की मात्रा, इसको क्या पढ़ेंगे? सूती। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। भू सा, भूसा। तो देखिए भूसा कैसे लिखा जाएगा? भ, भ में बड़ी ओ की मात्रा, फिर यहाँ पे स और इसमें आ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया भूसा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। कु, क में बड़ी ओ की मात्रा, फिर यहाँ पे ड़ा, इसको क्या पढ़ेंगे? कूड़ा। तो देखिए कूड़ा कैसे लिखा जाएगा? क, क में बड़ी ऊ की मात्रा, फिर यहाँ पे ड और इसमें आ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया कूड़ा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। भू, भ में बड़ी ऊ की मात्रा भू, खा, इसको एक साथ पढ़ेंगे भूखा। तो देखिए भूखा कैसे लिखा जाएगा? भू खा, ख पे आ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया भूखा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। बू, ब में बड़ी यू की मात्रा, फिर यहाँ पे ढा, इसको क्या पढ़ेंगे? बूढ़ा। ठीक, तो देखिए बूढ़ा कैसे लिखेंगे? ब, ब में बड़ी ऊ की मात्रा, फिर यहाँ पे ढ और यहाँ पे नीचे बिंदी और इसमें आ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया बूढ़ा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए रू, र में बड़ी ऊ की मात्रा, फिर यहाँ पे खा, तो इसको पढ़ेंगे रूखा। देखिए रूखा कैसे लिखा जाएगा? ये जो है ना बड़ी ऊ की मात्रा है, छोटी ऊ की मात्रा जब इसमें लगता है तो इस तरह से लगता है र में। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए रू खा, ख पे आ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया रूखा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। देखिए यहाँ पे झू, छ में बड़ी ऊ की मात्रा झू, ठा, इसको क्या पढ़ेंगे? झूठा। तो देखिए झूठा कैसे लिखा जाएगा? झ, झ में बड़ी ऊ की मात्रा, फिर यहाँ पे ट और इसमें आ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया झूठा। ठीक, यहां पे देखिए झाड़ू, इसको क्या पढ़ेंगे? झाड़ू। तो देखिए झाड़ू कैसे लिखा जाएगा? झ और इसमें आ की मात्रा, फिर यहाँ पे ड़ू, ड़ में बड़ी ऊ की मात्रा, इसको क्या पढ़ेंगे? झाड़ू। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। सा, स पे आ की मात्रा, फिर यहाँ पे धू, ध में बड़ी ऊ की मात्रा, इसको क्या पढ़ेंगे? साधु। तो देखिए साधु कैसे लिखा जाएगा? स और यहाँ पे ध, ध में बड़ी ऊ की मात्रा, तो इसको क्या पढ़ेंगे? साधु। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। बा, ब में आ की मात्रा, फिर यहाँ पे पू, इसको क्या पढ़ेंगे? बापू। तो देखिए बापू कैसे लिखा जाएगा? ब, ब में आ की मात्रा, फिर यहाँ पे पू, प में बड़ी ऊ की मात्रा, ये आपका शब्द बन गया बापू। ठीक, चलिए आगे देखते हैं।
मु र त, इसको क्या पढ़ेंगे? मूरत। तो देखिए मूरत कैसे लिखा जाएगा? म, म में बड़ी उ की मात्रा, फिर यहाँ पे र और यहाँ पे त, तो ये आपका शब्द बन गया मूरत। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। फू ल ना, इसको क्या पढ़ेंगे? फूलना। तो देखिए फूलना कैसे लिखा जाएगा? फू, फ में बड़ी उ की मात्रा, फू ल और यहाँ पे ना, तो ये आपका शब्द बन गया फूलना। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। डू ब ना, इसको क्या पढ़ेंगे? डूबना। तो देखिए डूबना कैसे लिखा जाएगा? डू, ड में बड़ी उ की मात्रा, फिर यहाँ पे ब और यहाँ पे ना, तो ये आपका शब्द बन गया डूबना। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। रू मा अल, रुमाल। तो देखिए रुमाल कैसे लिखा जाएगा? र, र में बड़ी ओ की मात्रा, फिर यहाँ पे म, म में आ की मात्रा, फिर यहाँ पे ल, तो ये आपका शब्द बन गया रुमाल। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। पू र ब, इसको क्या पढ़ेंगे? पूरब। तो देखिए पूरब कैसे लिखा जाएगा? प, प में बड़ी यू की मात्रा, फिर यहाँ पे र और यहाँ पे ब, तो ये आपका शब्द बन गया पूरब। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। चू र मा, इसको एक साथ पढ़ेंगे चूरमा। तो देखिए चूरमा कैसे लिखा जाएगा? चू, च में बड़ी की मात्रा, फिर यहाँ पे र और यहाँ पे म, म में आ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया चूरमा। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। सु र और यहाँ पे ज, तो ये आपका शब्द बन गया सूरज। तो देखिए, तो देखिए सूरज कैसे लिखा जाएगा? स, स में बड़ी उ की मात्रा, फिर यहाँ पे र और यहाँ पे ज, तो ये आपका शब्द बन गया सूरज। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। चू र न, चूरन। तो देखिए चूरन कैसे लिखा जाएगा? चू र और यहाँ पे अण, तो ये आपका शब्द बन गया चूरन। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। त रा जू, इसको क्या पढ़ेंगे? तराजू। तो देखिए तराजू कैसे लिखा जाएगा? त रा और यहाँ पे जू, ज में बड़ी ऊ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया तराजू। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। प ढ़ा कू, इसको क्या पढ़ेंगे? पढ़ाकू। तो देखिए पढ़ाकू कैसे लिखेंगे? प ढा, ढ में आ की मात्रा, फिर यहाँ पे कु, क में बड़ी ऊ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया पढ़ाकू। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। खू, ख में छोटी की मात्रा खू, श बू, ब में बड़ी ऊ की मात्रा। ध्यान रखिएगा जिस अक्षर पे जो मात्रा लगा रहेगा उसके साथ वही उच्चारण करना आपका शब्द जो है ना सही हो जाएगा। ठीक है, खुशबू, देखिए इसको, देखिए यहाँ पे खुशबू कैसे लिखा जाएगा? ख, ख में छोटी की मात्रा खू, श बू, ब में बड़ी ऊ की मात्रा, तो ये आपका शब्द बन गया खुशबू। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। क चा लू, इसको क्या पढ़ेंगे? कचालू। तो देखिए इसको कैसे लिखा जाएगा? क चा और यहां पे जो है ना लू, ल में बड़ी ऊ की मात्रा, इसको क्या पढ़ेंगे? कचालू। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। म ज दू र, इसको क्या पढ़ेंगे? मजदूर। ठीक, देखिए इसको कैसे लिखा जाएगा? म ज दू और यहाँ पे र, तो ये आपका शब्द बन गया मजदूर। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। त र बु ज, इसको क्या पढ़ेंगे? तरबूज। तो देखिए तरबूज कैसे लिखा जाएगा? त र बु और यहाँ पे ज, तो ये आपका शब्द बन गया तरबूज। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। म ज बू र, मजबूर। तो देखिए मजबूर कैसे लिखा जाएगा? म ज बू और यहाँ पे र, तो ये आपका शब्द बन गया मजबूर। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। ड म रू, इसको क्या पढ़ेंगे? डमरू। तो देखिए डमरू कैसे लिखा जाएगा? ड म रू, र में बड़ी ओ की मात्रा, ये आपका शब्द बन गया डमरू। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। म ज बू त, मजबूत। तो देखिए मजबूत कैसे लिखा जाएगा? म ज बू और यहाँ पे त, तो ये आपका शब्द बन गया मजबूत। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। क बू त र, इसको क्या पढ़ेंगे? कबूतर। तो देखिए कबूतर कैसे लिखा जाएगा? क बू, ब में बड़ी ऊ की मात्रा, फिर यहाँ पे त और यहाँ पे र, तो ये आपका शब्द बन गया कबूतर। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। प त लू और यहाँ पे न, तो इसको क्या पढ़ेंगे? पतलोन। तो देखिए पतलून कैसे लिखेंगे? प त लू और यहाँ पे न, तो ये आपका शब्द बन गया पतलोन। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। श ह तू त, सहतूत। तो देखिए शहतूत कैसे लिखा जाएगा? श तालव्य श, ह तू, तो में बड़ी उ की मात्रा, फिर यहाँ पे त, तो ये आपका शब्द बन गया शहतूत। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। जा दू ग अर, जादूगर। तो देखिए जादूगर कैसे लिखा जाएगा? जा दू ग और यहाँ पे र, तो ये आपका शब्द बन गया जादूगर। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। सु, स में बड़ी उ की मात्रा, सु च और यहाँ पे ना, तो ये आपका शब्द बन गया सूचना। तो देखिए सूचना कैसे लिखा जाएगा? सु च और यहाँ पे ना, तो ये आपका शब्द बन गया सूचना। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। भू, भ में बड़ी यू की मात्रा भू, श और यहाँ पे अण, तो इसको क्या पढ़ेंगे? भूषण। ठीक, भू, भ में बड़ी यू की मात्रा भू, श मूर्धन्य श और यहाँ पे अण, तो ये आपका शब्द बन गया भूषण। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। भू टा न, भूटान। तो देखिए भूटान कैसे लिखा जाएगा? भू टा और यहाँ पे न, तो ये आपका शब्द बन गया भूटान। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। ख र बू जा, इसको क्या पढ़ेंगे? खरबूजा। देखिए यहाँ पे ख र बू और यहाँ पे जा, तो ये आपका शब्द बन गया खरबूजा। इस तरह से जो है आप बड़ी ऊ की मात्रा से बने शब्द को जो है ना पढ़िएगा और लिखिएगा। ठीक है, तो चलिए अब हम बड़ी ऊ की मात्रा वाले vakyon को जो है ना आपको पढ़ना और लिखना दोनों सिखाएंगे, ठीक है। ध्यान रखिए कि यहाँ पे जो है ना आपको वाक्य जो है ना हम पढ़ना सिखा देंगे, आपको खुद से इसको लिखने का प्रैक्टिस करना होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए, रा मु रामू, ओ अठ उठ, सु र अज सूरज, नी ना में छोटी की मात्रा नी, क ल निकल, आ या आया। देखिए वाक्य जो है ना डायरेक्ट पढ़ा जाता है। देखिए कैसे पढ़ा जाएगा, रामू उठ सूरज निकल आया। अगर इसको लिखने को आता है तो देखिए कैसे लिखेंगे आप, एक वाक्य हम आपको लिख के दिखा देते हैं। रामू उठ सूरज निकल आया। तो देखिए रामू, रामू उठ, डायरेक्ट लिखना सामने सामने, ठीक है। उ अठ उठ, सूरज, ठीक, सु र और यहाँ पे ज, सूरज निकल आया, नि क ल निकल आया, और यहाँ पे पूर्ण विराम। आप जो है ना अपने कॉपी में इसको लगातार लिखिएगा, ठीक है ना। यहाँ पे हम लिखे हैं तो इस तरह से आप मत लिखिएगा ऊपर नीचे, ठीक है। आप लगातार लिखिएगा, जहाँ पे लाइन खत्म होगा वहाँ से फिर आप नीचे से लिखिएगा, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप vakyon को लिखिएगा, ठीक है। चलिए हम आपको यहाँ पे पढ़ना सिखा देते हैं, आपको खुद से इसको लिखने का प्रैक्टिस करना होगा, ठीक है। चलिए फिलहाल यहाँ पे हम देखते हैं। दू अध दूध, पी क र पीकर, म ज बू त मजबूत, ब अन बन, दूध पीकर मजबूत बन। आ शु आशु, कूड़ा कूड़ा, उठा कर उठाकर, कूड़ा दान कूड़ादान, त अक तक जा। आशु कूड़ा उठाकर कूड़ादान तक जा। घू अम घूम, क अर कर आ, घूम कर आ। पू न अम पूनम, फू अल फूल, ला क र लाकर, भगवान भगवान की पूजा पूजा, क अर कर। पूनम फूल लाकर भगवान की पूजा कर। क पू र कपूर व धू अप धूप जला जला, कपूर व धूप जला। रामू रामू सू अट सूट प ह न क र पहनकर बाजार बाजार जा। रामू सूट पहनकर बाजार जा। आलू आलू मूली मूली त र बू ज तरबूज व ख र बू जा खरबूजा ला। आलू मूली तरबूज व खरबूजा ला। पूजा पूजा आलू आलू की चाट चाट बना बना। पूजा आलू की चाट बना। राजू राजू तरबूज तरबूज व खरबूजा खरबूजा खा। राजू तरबूज व खरबूजा खा। पूनम पूनम झूला झूला झूल झूल। पूनम झूला झूल। पूनम पूनम की चूड़ी चूड़ी टू अट टूट गई गई। पूनम की चूड़ी टूट गई। जूही जूही चूड़ी चूड़ी ला। जूही चूड़ी ला। पूजा पूजा सरजू सरजू मदारी मदारी काला काला भालू भालू लाया लाया। पूजा सरजू मदारी काला भालू लाया। भालू भालू भूखा भूखा था। भालू भूखा था।
वह वह आलू आलू खा गया गया, वह आलू खा गया। आलू आलू खा कर खाकर सरजू सरजू मदारी मदारी का भालू भालू खूब खूब नाचा नाचा कूदा कूदा। आलू खाकर सरजू मदारी का भालू खूब नाचा कूदा। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो है आप बड़ी ऊ की मात्रा से बने वाक्यों को जो है ना आप पढ़ना सीखिएगा। अब आपका क्या काम है, इसको लिखने का खुद से आपको प्रैक्टिस करना होगा। तो फ्रेंड्स आज के इस class में बस इतना ही। अगर आपको अभी भी बड़ी ऊ की मात्रा से बने शब्द और वाक्यों को पढ़ने और लिखने दोनों में प्रॉब्लम हो रही है या किसी एक में भी प्रॉब्लम हो रही है तो आपको जो है ना एक बार और इस class को शुरू से लेकर लास्ट तक रिपीट करना होगा ताकि आपको अच्छे तरीके से बड़ी ऊ की मात्रा से बने शब्द और वाक्य जो है ना padhna likhna दोनों आ जाए। और आज की इस class को जो है ना अपने सभी friends को व्हाट्सएप और फेसबुक पे Share कर दीजिए ताकि वे भी घर बैठे आसानी से इस class के माध्यम से hindi padhna likhna सीखते रहें। जय हिंद फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट class में।